नमस्कार दोस्तों, Q&A शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी है जो आपके क्वेश्चन से रिलेटेड है। पहली चीज़ है HDFC infrastructure fund के ऊपर काफ़ी सारे कमेंट्स हैं मेरे पास, तो डेफिनेटली मैं इसके ऊपर you know काम करना शुरू कर चुका हूँ। मैं इनके डॉक्यूमेंट्स पढ़ रहा हूँ, जैसे ही ये सारी चीज़ें मुझे क्लियर होती है मैं आपके साथ वो वीडियो शेयर करने वाला हूँ। इसी के साथ साथ HDFC defence के ऊपर भी आ रही है और उसी के साथ साथ महिंद्रा मन्नू लाइफ और बंधन स्मॉल कैप के ऊपर काफ़ी सारे कमेंट्स हैं, तो मैंने इनके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है। बहुत जल्दी आपके लिए वो वीडियोस आ जाएंगे। सुबह मैंने वीडियो बनाई थी कि उनके फंड मैनेजर पर्सनली क्या कहते हैं, मेरी रिसर्च में क्या चीज़ निकल के आई है वो मैंने आपके साथ शेयर करी है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पिक करने की कोशिश, कोशिश कर रहा हूँ, जिस वजह से वीडियोस लंबी हो रही है। लेकिन ये कर दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। एटलीस्ट 200 लाइक्स इस वीडियो पे आ जाए तो मजा आ जाएगा। और कमेंट आप जय हिंद कर दो अगर आपका क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन है तो क्वेश्चन कमेंट कर दो, नेक्स्ट Q&A में पिक करेंगे। अब आते हैं राजेंद्र जी के क्वेश्चन के ऊपर। ये कह रहे हैं सर कोरोना के बाद देखा गया है कि Market जैसे ही गिरती है वैसे ही रिकवर हो जाती है। अब जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ता जाएगा ध्यान म्यूचुअल फंड और इसके ऊपर जा रहा है लोगों का, तो सर अगर कोई भी बने Market में खुला पैसा आ रहा है। बिल्कुल आप सही कह रहे हो। तो कोविड के बाद से बेसिकली क्या हुआ है, लोगों ने रैली देखी है, एक बहुत ही शार्प रिकवरी देखी है। कोविड के बाद से क्या हुआ है और उससे पहले क्या होता था, कुछ उसके ऊपर मैं you know project projection डालता हूँ। कोविड से पहले क्या होता था कि जो हमारा इंटरनेट था उतना फ्री नहीं था। कोविड नहीं, इवन आप जियो की बात कर सकते हो, तो इतना ज़्यादा इंटरनेट नहीं था, इतनी ज़्यादा न्यूज़ इनफ्लो नहीं आती थी, लोगों को पता नहीं होता था, इन्वेस्टर कम थे और इसी वजह से एफ आई के ऊपर हम डिपेंड करते थे। जियो आया, कोविड आया, तो उस वजह से काफ़ी सारी नॉलेज बढ़ी और जो न्यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा पास आ गई। इसलिए जो रिकवरी हो गई है वो पहले यू शेप की रिकवरी होती थी, मतलब गिरता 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 फिर ऊपर जाता था। अब वी शेप की रिकवरी हो गई कि एकदम से नीचे आता है, एकदम से आता है। क्यों? नेगेटिव न्यूज़ आती है, एकदम से Market गिरती है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए बहुत सारी वीडियोस आती है, तो एकदम से रिकवरी आती है। तो इस वजह से जो रिकवरी का टाइम है वो आप देखोगे श्रिंक हो चुका है Market के अंदर। दूसरी चीज बोली आपने कि पैसा काफी ज्यादा खुला आ रहा है, इनफ्लो बहुत ज्यादा है Market के अंदर। ये अच्छी बात भी है, ये बुरी बात भी है। देखो अगर Market क्रैश नहीं करती है, Market गिरती नहीं है, मैं चाहता नहीं गिरे Market, लेकिन एक हेल्दी करेक्शन नाम की चीज होती है। हेल्दी करेक्शन में क्या होता है कि जो Market होती है अगर वो सीधी लाइन में ऊपर जा रही है ना, ये खतरे का साइन है। इसका क्या मतलब है कि भाई बहुत पैसा आ गया Market के अंदर और उसी को हम कहते हैं कि अब Market सेंसिटिव हो चुकी है। जब नीचे से ऐसे ऊपर जाती है तो कोई भी गलत गलत न्यूज आती है तो एकदम से गिरती है Market 15-20% के आसपास। और जब Market ऐसे ऐसे चल रही होती है तो इनफ्लो आता है, मोमेंटम बना होता है, तो धीरे धीरे पैसा आ रहा है, धीरे धीरे Market ऊपर जा रही है, गिर रही है, Market ऊपर जा रही है। लेकिन कोई सेंसिटिव न्यूज आ गई और बिग सेलिंग आ गई कहीं से भी, चाहे एफ आई की सेलिंग आ गई या you know H N I की सेलिंग आ गई एकदम से, या फिर आप कह सकते हो सिचुएशन खराब हो गई, उस केस में एकदम से डाउनफॉल आता है, वहां पे लोग फंसते हैं। तो एक हेल्दी करेक्शन बीच बीच में होता रहे तो Market को आप कह सकते हो कि रियल वैल्यूएशन के आसपास लाया जाता है। और वो लोग जो ये सोचते हैं कि Market सिर्फ इस वजह से चल रही है कि भाई इनफ्लो आ रहा है, तो मेरे हिसाब से सिर्फ भाई एक चीज़ है कि पैसे की एक लिमिटेशन है, आईएनआर की ग्रोथ की एक लिमिटेशन है। वो ऐसा नहीं हो सकता कि वो डॉलर को बीट कर दे, एटलीस्ट अभी के केस के अंदर तो डेफिनेटली नहीं हो सकता। तो एक सर्टन पॉइंट के बाद Market करेक्ट करेगी, चाहे आप कितना भी इनफ्लो करो Market के अंदर, बिकॉज Market सिर्फ इंडियन इन्वेस्टर के बेसिस के ऊपर नहीं चलती, फॉरेन इंस्टीट्यूशन का भी बहुत बड़ा रोल होता है। डेफिनेटली यहाँ पे सेलिंग है इस समय पे, लेकिन आप सिर्फ ये बोलो कि भाई मैं Invest करता जाऊं इस वजह से चले Market, ऐसा नहीं होता। एक बार नेगेटिव न्यूज आती है, लेट सपोज कि कोई वॉर की न्यूज आ गई रियल टर्म में जिसपे इंपैक्ट हो सकता है, इसराइल और इनकी बात नहीं कर रहे अभी के लिए लेट सपोज, और उसी के साथ साथ इन्फ्लेशन के ज्यादा नंबर की न्यूज आ गई, उसी के साथ साथ फायरिंग की नंबर आने लग गए, ठीक है, इसी के साथ साथ जीडीपी के इशू आ गए, तो आप कितना भी इनफ्लो करो Market के अंदर, 140 करोड़ लोग हैं हमारे देश के अंदर, जिसमें से 7-8% शायद लोग इस समय पे Invest करते हैं mutual fund के थ्रू। अगर आधे भी डर गए तो आप कितना इनफ्लो कर पाओगे अगर वो बेचने पे आ गए, राइट। तो एक टाइम के बाद, एक सर्टन you know time के बाद Market करेक्ट हो थोड़ी बहुत अच्छी बात है। इनफ्लो का एक लिमिटेशन है, वो लिमिटेशंस जब तक है जब तक अच्छी बात है कि भाई एक लिमिटेशन है। अगर आप ये सोचोगे सिर्फ Market में इनफ्लो आएगा, ऐसा नहीं होता। साइकिल दोनों साइड चलती है, मोमेंटम में साइकिल ऊपर जाती है और जब गिरती है तो उसी वजह से गिरती है। क्यों? क्योंकि पैसा बढ़ रहा होता है तो लोग और डालते हैं और डालते हैं और डालते हैं। 3-4 महीने का जहाँ करेक्शन आता है ना कि Market लगातार गिरती हुई दिखती है, तो लोग पैसा निकालते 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 तो नीचे की Market और नीचे जाती है, ऊपर की Market और, और ऊपर जाती है। और उस समय पे इनफ्लो की कोई बात नहीं करता जब Market नीचे गिर रही होती है। तो सिर्फ मेरा काम ये है मैं आपको सतर्क करूं, मैंने पैसे खराब करे हैं अपने ऐसी Market के अंदर। बुल वाली Market बहुत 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 ज्यादा सेंसिटिव होती है, तो थोड़ा संभल के चलो, बाकी सब अपनी जगह ठीक है। हाँ, विपुल जी का कमेंट है, कह रहे Crorepati बने हमने रोडपति जरूर बन सकते हैं। आ, कह रहे कि prediction 100% सही नहीं होती। बहुत सही कह रहे हो आप, और ये चीज मैं मानता हूँ कि भाई prediction 100% सही नहीं हो सकती, लेकिन 60% सही हो सकती है, 70% सही हो सकती है। और ये prediction नहीं है, ये एनालिसिस है। देखो prediction में आप ये कह सकते हो कि सूरज का, सूरज के ऊपर ग्रहण लग रहा है और जो मार्स है वो उसके पीछे जा रहा है, एक्लिप्स का फॉर्म बन रहा है, जिस वजह से Market गिरेगी। ये होगी <laughs> prediction. इसके अंदर इकोनॉमिक्स नहीं आ, देखी गई है, इसके अंदर आ, आ, सेक्टर को नहीं देखा गया है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ हवा की बात हुई है। This is called prediction. अगर आप एनालिसिस Market की करते हो, इस एनालिसिस सेक्टर की करते हो, तो वो डेटा पॉइंट्स होते हैं और डेटा पॉइंट्स के अंदर आपके आ, आप कह सकते हो काफी ज्यादा चांसेस होते हैं कि वो चीज प्ले आउट हो जाए। अब देखो 100% कभी भी प्ले आउट नहीं होती, ये आप बिल्कुल सही कह रहे हो, चाहे आप एनालिसिस कर लो चाहे आप prediction कह लो, ये काम होता है 70-80% के आसपास। और जो 50% से ज्यादा चांसेस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। अगर कोई चीज ऐसी है जो 50% पे भी है कि भाई ये चीज हो सकती है नहीं हो सकती, 50-50 चांसेस है, प्रोबेबिलिटी 50-50 है, वो मैं शेयर नहीं करूंगा। जहाँ पे 60 हो एटलीस्ट वहां पे शेयर करने में मजा आता है। तो आ, बिल्कुल prediction नहीं है सर, ये सिर्फ और सिर्फ एनालिसिस है। जो मेरी एनालिसिस कहती है, जो Market की एनालिसिस कहती है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। prediction मुझे नहीं आती सर करना, और मैं करने की कोशिश भी नहीं करता सर। शुभम जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं Current Market सिचुएशन के हिसाब से वैल्यू फंड अच्छे होंगे या Contra Fund अच्छे होंगे? मेरे हिसाब से वैल्यू फंड और Contra Fund दोनों सिमिलर काइंड ऑफ पोर्टफोलियो दिख रहे हैं, क्योंकि अगर आप Contra Fund को देखोगे तो बैंकिंग वहां दिख रहा है, आईटी वहां पे दिख रहा है और इंफ्रा आपको वहां दिख रहा है। एसबीआई कॉन्ट्रा की बात करें या एक आधी और Contra Funds आते हैं। आप वैल्यू की बात करोगे तो वैल्यू में भी सेम दिख रहा है। तो I would say value एक बेस्ट ऑप्शन होगा। अच्छे वैल्यूएशन पे कंपनी ऐसा पे काम है तो वैल्यू फंड अगर अच्छे मिल जाएं तो उसकी साइड जाने में ज्यादा बेटर होगा। Contra Fund कभी भी मेजर पार्ट नहीं होना चाहिए आपके पोर्टफोलियो का, ये एक 10-15% का हिस्सा हो सकता है, मेजर पार्ट नहीं हो सकता। तो value fund I would suggest कि वैल्यू फंड ज्यादा अच्छा होना चाहिए यहाँ पे। सिलिन का कमेंट आ रहा है, नॉट श्योर मैंने आपका नाम सही से प्रोनाउंस किया है या नहीं करा है। ये कह रहे हैं भाई एक कंपैरिजन वीडियो बना दो बैंकिंग mutual fund के ऊपर, इंफ्रा के ऊपर, लमसम बाइंग के ऊपर, क्योंकि दोनों में से एक ही लेना है मुझे। तो मेरे हिसाब से अगर आपको एक लेना है तो बैंकिंग एक अच्छा ऑप्शन है। देखो इंफ्रा अच्छी बात है, ले सकते हो आप, बट बैंकिंग मुझे लगता है ना ये लॉन्ग टर्म बेट है, यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो I would say banking एक अच्छा ऑप्शन है। मैं कंपैरिजन वीडियो बना दूंगा, बट अगर मुझे दोनों में से एक में डालना होता मैं बैंकिंग की साइड ज्यादा अच्छे से जाता। इसके पीछे देखो अलग अलग रीजन है, क्योंकि मुझे बैंकिंग समझ आती है, मुझे बिजनेस समझ आता है, मुझे लगता है एक मेजर ट्रिगर पॉइंट पेंडिंग है इन्फ्लेशन के अंदर रेट कट, और मैं बैंकिंग की साइड जाता, मैं इंफ्रा की साइड शायद नहीं जाता। अगर मैं एक ही चूज करना होता, ऐसा रूल होता मेरे पास, अगर मेरे पास रूल होता दोनों को रखने का, तो मैं 70% पैसा बैंकिंग में डालता, 30% पैसा जो भी मेरा होता वो मैं इंफ्रा में डालने की कोशिश करता कि अगर एक भी बैट चल गई तो ऐसा नहीं होगा कि मेरे पैसे नहीं बनेंगे, मेरे पैसे दोनों में बनेंगे, तो बैलेंस करने की कोशिश करता सर मैं। जोश जी का कमेंट है, जोश भाई का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं बैंकिंग और इंफ्रा के लिए mutual fund lumpsum please बताओ, मतलब बेसिकली कहाँ पे Invest करना है, अब बैंकिंग और mutual fund, मतलब बैंकिंग या इंफ्रा के mutual fund बता दो। तो डेफिनेटली I will try, एक वीडियो बनाता हूँ मैं जिसमें इंफ्रा के कुछ अच्छे म्यूचुअल फंड होंगे, और बैंकिंग के लिए तो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, बट उसी के अंदर कवर कर लेंगे, एक और बना दूंगा मैं टॉप 3 बैंकिंग और इंफ्रा के म्यूचुअल फंड, ठीक है, अंडरस्टूड। डॉक्टर अर्जुन जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं मैंने पहले भी कमेंट किया है और आपने उत्तर नहीं दिया, अभी देंगे तो अच्छा रहेगा। सर मैंने दिया है क्योंकि मुझे याद है टीटी के प्रेस्टीज के ऊपर आपने क्वेश्चन पूछा था, वापस से है, क्या करूं? मेरे हिसाब से ऑल टाइम लो के आसपास है टीटी के प्रेस्टीज। देखो टीटी के प्रेस्टीज के अंदर ऐसा नहीं होने वाला कि आपके बहुत सारे पैसे बनेंगे, एक स्विंग वहां पे बनेगा, टाइम लगेगा उसके अंदर, क्योंकि देखो जो प्रेस्टीज एज अ कंपनी है वो कुकर बनाती है, एक कुकर की लाइफ स्पैन अब थोड़ी सी ज्यादा बढ़ चुकी है, ठीक है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो ग्रोथ नहीं है टीयर 2 टीयर 3 सिटीज के अंदर, जहां पे प्रेस्टीज की मेजर डिमांड है। अगर आप उसके पोर्टफोलियो को देखोगे कि यहाँ पे ज्यादा बाइंग होती है प्रेस्टीज की, टीयर 2 टीयर 3 सिटीज के अंदर मेन बाइंग होती है प्रेस्टीज कुकर की। तो मेरे हिसाब से अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको ग्रो करने के लिए। एक स्विंग ले सकते हो, ये लॉन्ग टर्म बेट नहीं होगी, एक स्विंग के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है, एक अच्छे वैल्यूएशन के आसपास धीरे धीरे करके आ रहा है। रेवेन्यूज में थोड़ी सी दिक्कत है, वो तभी वापस आएगी जब डिमांड आपके वापस आएगी, तो एटलीस्ट 1 से 2 साल का टाइम है, सिर्फ तब इसको होल्ड करना। इससे पहले में मुझे नहीं लगता पर्सनली इसमें कुछ बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो सकता है। डिमांड वापस आएगी, रेवेन्यूज थोड़े स्टेबल होंगे तो वापस से इसमें रिकवरी होना शुरू हो जाएगी। सर जाहिर जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं कि मेरे पास एक्सिस का ईएलएसएस mutual fund है जो कि काम नहीं कर रहा, ईटी मनी पे 33 की रैंक दिखा रहा है, 3 साल से ज्यादा का लॉक इन है इसके अंदर, तो क्या करना चाहिए, इसको होल्ड करना चाहिए नहीं करना चाहिए? देखो सर आप होल्ड तो इसमें करना ही पड़ेगा, तीन, तीन साल का है, एसआईपी कर रहे हो तो पूरा पैसा निकालने के लिए छः साल आपको लगेगा, बट मुझे नहीं लगता पर्सनली एक्सिस में कुछ होने वाला है। एक्सिस की स्ट्रेटेजी बाइंग एंड होल्ड की है। पर्सनली मेरा पैसा इसमें लगा था एक साल पहले तक, 2021-22 तक मैंने इसमें भी करी है एसआईपी अपनी, क्योंकि उस समय पर नंबर वन था, बट उसके बाद तो ये खत्म से ही आप मान लो। तो मुझे पर्सनली लगता है अभी नहीं इसमें चलेगा, और ये चलेगा अभी तो बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न नहीं बना करके देगा। तो इसको होल्ड करके आप एक और कोई दूसरा E L S S mutual fund ले सकते हो, quant का देख सकते हो, ई एल एस एस सही है, मिराई का देख सकते हो, ई एल एस एस सही है, बंधन का ई एल एस एस सही है, और मार्केट कंडीशंस उन्होंने देखी हुई है, तो आप उसको डेफिनेटली देख सकते हो। एक्सिस के ई एल एस एस मुझे पर्सनली अभी नहीं लगता कुछ होने वाला है सर, एक्स्ट्राऑर्डिनरी डेफिनेटली नहीं होगा मेरे मानना तो ये है। संजीव जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं बॉस आएगा तो मोदी ही, और इलेक्शन के बाद मार्केट हाई जाएगा, country is planning to claim Olympic game for 2036, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर रॉकेट बन जाएगा। हाँ सर देखिए, मोदी जी आ जाएं, कोई और आ जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मेरे हिसाब से जो भी आ जाए बहुत अच्छी बात है। मेरा सिर्फ एक कंसर्न है, पॉलिटिकल वे में मैं नहीं जाऊंगा। मेरे को देखो, मैं एक आता हूँ मिडिल क्लास से, ठीक है, तो मैंने राशन भी लिया जा करके, लाइन लगा करके, मैंने पानी के टैंकर पर जा करके वेट भी करा है, तो मुझे बहुत अच्छे से पता है क्या चीज़ हो सकती है, क्या चीज़ नहीं हो सकती, मेरे लिए क्या बेनिफिशियल है, मेरे लिए क्या बेनिफिशियल नहीं है। और आज की डेट के अंदर मैं थर्टी परसेंट के टैक्स ब्रैकेट में आता हूँ, तो मैंने दोनों की दोनों साइड देख ली है इस समय पे, I would say. तो मेरे हिसाब से मोदी जी आ जाए, राहुल जी आ जाए, कोई और जी आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे हिसाब से। देखो, जब तक जॉब जनरेट कर दोगे आप as a you know government, अगर आप जॉब जनरेट कर रहे हो, इकोनॉमी के अंदर ग्रोथ आ रही है, गरीब इंसान, मेरे जैसे गरीब इंसान धीरे धीरे करके ग्रो करें, मेरे पीछे तो चलो लक, मेरे मैं कह सकता हूँ एक लक बहुत बड़ा फैक्टर है, पढ़ाई लिखाई बहुत बड़ा फैक्टर है, जो कि मेरे पेरेंट्स ने कहीं ना कहीं हेल्प करी। मैंने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाई करी एक साल, बहुत बुरे कंडीशंस थे भाई। इसी के साथ साथ आप कह सकते हो कि जब मैंने गवर्नमेंट की, अभी मैं तीस परसेंट का अगर टैक्स दे रहा हूँ, मुझे क्या बेनिफिट मिल रहा है तीस परसेंट के टैक्स में? मुझे कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा। डेफिनेटली हमारे पैसों से you know घोटाले बहुत हो सकते हैं कि भाई गवर्नमेंट किसी को, बड़े आदमी को पैसा दे दे, वापस ना ले। इसी के साथ साथ क्या हो सकता है कि गरीबों को राशन मिले, मैं मानता हूँ ये चीज़ें करनी चाहिए, क्योंकि भाई मैंने खुद भी राशन लिया है। बट मैं ये मानूंगा कि अगर किसी को कोई इंसान थर्टी परसेंट के आसपास का टैक्स दे रहा है तो उसके पास कुछ बेनिफिट्स होने चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ जाएगा, सब बढ़ जाएगा, I have no issue, आप जो मर्जी वो करो। पहला कंसर्न है मेरा, कोई भी गवर्नमेंट आए जिसके ऊपर कोई बात नहीं करती, एजुकेशन सिस्टम थोड़ा हमारा अपडेट होना चाहिए। दूसरी चीज़, गवर्नमेंट जो स्कूल है हमारे, जिसके अंदर मैंने भी पढ़ा तो मुझे पता है क्या हाल है उसके, वो इम्प्रूव होने चाहिए। थर्ड चीज़ कि भाई सेफ्टी, वुमेन सेफ्टी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। फोर्थ चीज़, हमारे रोड थोड़े अच्छे हो जाएं और अच्छी चीज़ है। फिफ्थ चीज़ कि भाई टैक्स थोड़ा सा कम कर लो ताकि हम you know spend कर पाएँ इकोनॉमी के अंदर। फिर आ, उसी के साथ साथ जो टैक्स दे रहे इतने high you know tax bracket के अंदर आ रहे हैं, उससे थोड़े से बेनिफिट दो, क्योंकि हमें कहीं पे बेनिफिट नहीं मिलता, ठीक है। तो गवर्नमेंट कोई भी आए, जब तक ये बेसिक काम वो करेंगे मेरे लिए अच्छे हैं। अगर वो सेम करप्शन के ऊपर जाएंगे, हिंदू मुस्लिम करेंगे या फिर कुछ और करेंगे, तो यार मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं आप कह सकते हो थोड़ा ओपन माइंड के साथ हूँ। मेरे को सिर्फ देश की ग्रोथ में इंटरेस्ट है, मुझे किसी भी गवर्नमेंट की ग्रोथ में इंटरेस्ट नहीं है। देश ग्रो करना चाहिए, मैं बस ये मानूंगा, क्योंकि इस देश ने काफ़ी कुछ दिया है मुझे। देश ग्रो करेगा तो मेरे लिए सब अच्छा है, देश ग्रो नहीं करेगा तो मेरे लिए कोई गवर्नमेंट अच्छी नहीं है। मेरा सिंपल सा मानना ये है भाई। तो देश ग्रो करना चाहिए, देश की प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, देश के गरीब लोगों को अमीर बनने की मौका मिलना चाहिए, अमीर लोगों को अम-, और अमीर बनने का मौका ना मिले चलेगा, बट गरीब को अमीर बनने का मौका ज़रूर मिलना चाहिए। ये जो भी गवर्नमेंट देगी मुझे वो पसंद है। अब ये चाहे बीजेपी दे दे, चाहे कांग्रेस दे दे, चाहे आपकी पार्टी दे दे, चाहे कोई भी दे दे, चाहे आप खुद भी इलेक्शन में खड़े हो जाओ, मैं आपको भी वोट दे दूंगा अगर ये चीज़ें आप मुझे प्रॉमिस करो और इसके ऊपर काम करो तो सर। तो मुझे एक्चुअली गवर्नमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता अनटिल अनलेस इन चीज़ों के ऊपर काम नहीं हो रहा, तो ये चीज़ काम करो, मेरा वोट आपकी साइड है। मिस्टर धीरज जी का कमेंट है, कह रहे हैं sir I love your videos, तो thank you so much sir आपके कमेंट के लिए। ये कह रहे हैं मैं 50 लाख के आसपास लमसम करना चाहता हूँ और quant इंफ्रा में करना चाहता हूँ, आईसीआईसीआई मैन्युफैक्चरिंग में करना चाहता हूँ, टाटा डिजिटल छोड़ दो, इसको तो इग्नोर ही कर दो पूरी तरीके से। अ, Sundaram banking and finance services में करना चाहता हूँ, इसके ऊपर डिटेल वीडियोस लेके आए। बिल्कुल मैं इसके ऊपर डिटेल वीडियो लाऊंगा, अ, ले आऊँगा, कोई इशू नहीं है सर, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट हैं इन तीनों के तीनों मतलब कैटेगरी के ऊपर है, म्यूचुअल फंड ये हो या ना हो, कैटेगरी डेफिनेटली ये है। तो मेरा सिर्फ एक चीज़ रहेगी कि भाई इलेक्शन का वेट करो, एकदम से कूद के पैसा डालने की ज़रूरत नहीं है। इलेक्शन खत्म हो जाए एक बार, मेजर इवेंट है, उसके बाद मतलब साइड लाइन पे भी नहीं खड़ा होना, अंदर भी नहीं जाना। आप ये कह सकते हो 10-20% के आसपास इन्वेस्टिंग होनी चाहिए, उसके बाद इलेक्शन का वेट करो, उसके बाद Market में और पैसा डाला जा सकता है। बट डेफिनेटली टाटा डिजिटल को छोड़ करके मुझे लगता है बाकी के फंड तो बढ़िया है, बाकी के फंड में ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, बट डेफिनेटली एक डिटेल वीडियो आ जाएगी सर। मृण्मय जी का कमेंट है, ये कह रहे हैं कि बैंक और इंफ्रास्ट्रक्चर कौन सा म्यूचुअल फंड अच्छा है। म्यूचुअल फंड के ऊपर तो मेरे को देखना पड़ेगा, मैंने एक वीडियो बनाई थी, मुझे एग्जैक्टली बाय नेम याद नहीं, सुंदरम अच्छा है क्योंकि लास्ट कमेंट में देखा था मैंने, उसका नाम भी मुझे याद था। निपॉन का भी बैंकिंग का अच्छा आता है, इसी के साथ साथ quant का बी एफ एस आई भी अच्छा फंड है, और भी काफी सारे हैं जो अच्छे म्यूचुअल फंड है, कंसिस्टेंसी है उनके अंदर एटलीस्ट, ठीक है। और रही बात दोनों कैटेगरी में से कौन सा अच्छा है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव जहाँ पे आपको अगर बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना, प्रॉफिट बुक नहीं करना, कुछ नहीं करना, बैंकिंग अच्छा है। इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आपको सोच समझ के लेना पड़ेगा कि भाई वहाँ पे मटेरियल की कंपनियां भी मिले और उस रियलिटी कंपनियां भी मिले, ये ऐसी कंपनियां मिले, तो बैंकिंग नो ब्रेनर है, इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा दिमाग लगेगा। नितिन जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं क्या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले पीई देखना चाहिए? मुझे नहीं लगता कोई ऐसा सेंस बनता है। और लो पीई वाला सेक्टर फंड अच्छा होगा। सर देखो पीई क्या डिनोट करता है, PE price earning ratio denote करता है। क्या पीई निकालना 100% पॉसिबल है? डेफिनेटली नहीं है, इसके बहुत अलग अलग फॉर्मूलेज होते हैं, ठीक है। पहली चीज़ हो गई है। दूसरी चीज़ पीई स्टॉक के सेक्टर में काफ़ी अच्छा तरीके से काम करता है, स्टॉक को you know समझने में एक हेल्प करता है। अगर आप म्यूचुअल फंड में ये चीज़ समझना चाहोगे पी के थ्रू तो कुछ मेजर चीज़ समझ नहीं आएगी। देखो अब बैंकिंग है तो वो हाई पीई का म्यूचुअल फंड आपको मिलेगा, अगर एक कंज्यूमर है तो वो और भी ज़्यादा हाई पीई का मिलेगा, एक सिक्लिकल है तो वो कम पीई का आपको देखने को मिलेगा। बैंकिंग है, पीएसयू है, जो कम पीई का देखने को मिलेगा। तो पीई से आप डिनोट नहीं कर सकते, आपको स्टॉक समझने पड़ेंगे, उसके अंदर स्ट्रैटेजी समझनी पड़ेगी, उसके अंदर किस तरीके का म्यूचुअल फंड है, वो क्या लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव है, क्वांटिटेटिव है, you know, या फिर फंडामेंटल्स के साथ है, ये सब देख करके आपको Invest करना चाहिए। सिर्फ पीई से कुछ भी चीज़ें डिनोट नहीं होती। लो पी का ये मतलब नहीं है वो सस्ता है, लो पी का मतलब ये हो सकता है कि वो ऐसी इंडस्ट्री में मेजर पैसा डाल रहा है जिस इंडस्ट्री को ज्यादा वैल्यूएशन नहीं मिलती, जो सिक्लिकल बिजनेसेस होते हैं उनमें ज्यादा वैल्यूएशन नहीं मिलती, कमोडिटी उसमें ज्यादा वैल्यूएशन नहीं मिलती, स्टील उसमें ज्यादा वैल्यूएशन नहीं मिलती। तो पी को देख करके आप डायरेक्टली नहीं जा सकते। जैसे स्टॉक बैंकिंग है, वहां पे हाई पीई दिखेगा, एफएमसीजी है वहां पे हाई पीई दिखेगा, इवन वो स्टॉक नहीं भी चल रहा हो तो भी हाई पीई दिखेगा। क्यों? वैल्यूएशन इन कंपनियों को ज्यादा मिलती है जहां पे प्रेडिक्टेबिलिटी होती है कि भाई आने वाले टाइम पे कितना रेवेन्यू वो सेक्टर कमा पाएगा, वो इंडस्ट्री कमा पाएगी, वो स्टॉक कमा पाएगा, तो वहां पे आपको पीई ज्यादा दिखेगा। जहां पे प्रेडिक्टेबिलिटी नहीं है वहां पे पीई आपको कम दिखेगा। तो सिर्फ पीई एक ऐसी चीज नहीं है जिसको देख करके आप Invest कर सकते हो। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मुझे आज की वीडियो के अंदर लेने थे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.